पूरे उत्तर भारत में कडाके की ठंड जा रही है दिल्ली एंसियार में आज धूप तो खिली है लेकिन अभी भी उत्तर भारत के कई लाकों में घना कोहरा चाया हुआ है जिसकी वज़े से यातायात काफी प्रभावित हुआ है कोहरे की वज़े से दिल्ली आने वाली 53 ट्रेने देरी से चल नहीं है जबकि 26 ट्रेनों का वक्त बदला गया कोहरे की वज़े से तीन ट्रेनों को रद भी किया गया वह इंद्रा गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट पर कम विजबिल्टी की वज़े से 10 घरेलू उड़ाने लेट है इसके लामा 8 अंतराश्टिय उड़ाने भी देरी से है तो उत्तर भारत में ठंड और कोहरे का डबल अटैक जारी है इसका प्रकोब जारी है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की पहली तस्वीर आप देख रहे है वहाँ पर मुसाफिर परिशान है आत्री परिशान है जो इस्टेशन पर पहुँचे लेकिन उनकी ट्रेने देरी से चल नहीं है और दूसी तस्वीर आईजी आई एरपोर्ट की दिल्ली की 18 उडाने प्रभावित हैं इसमें इंटरनेशनल फ्राइट्स भी हैं और नेशनल फ्राइट्स भी है हला कि दिल्ली एंसियार में धूपच्ची खिली है लेकिन ठंड और कोहरे का असर कुछ ऐसे इलाकों में दिख रहा है जहाँ पर खुला मैदान है तो तीन ट्रेने रद कर दी गई है देखिए मुसाफिर ठंड में परिशान लेकिन मजबूरी है राद बिदाने की स्टेशन पर ही पांच गंटा है फिर शे गंटा फिर दस गंटा फिर बारा फिर ऐसे करते करते हैं शुबा हो गया है तो ठंड का प्रकोब देश के कई हिस्सों में लगातार जारी है भुपाल में घने कोहरे ने लोगों की मुश्किलें बढ़ाती है घने कोहरे की वज़े से दिन में लोग लाइट जला कर गाड़ियां चला रहे हैं वहीं छोटे छोटे बच्चों को सुबह सुबह स्कूल जाने में भी काफी परिशानियों का सामना करना करना पड़ रहा है उत्रप्रदेश के लहाबाद में मिठ्टरन से लोगों को काफी परिशानी हो रही है लोग अलाव के सहारे ठंड को कम करने की कोशुश कर रहे हैं ठंड से सड़क पर लोग भी कम ही नज़र आ रहा है तो दो तस्वीर हैं ये देखिए भुपाल, मद्रदेश के और उत्रप्रदेश के लहाबाद की ये तस्वीर कोहरे की सफेज चादर के बीच में कुछ लोग निकलते नज़र आ रहे हैं दूसी तस्वीर लहाबाद की गलन बढ़ी है और इसकी वज़र से दिन में भी लोग अलाव कसाहरा लेते हुए दिख रहे हैं